यह ओल इंडिया इंडियन रेलवे में जितने भी जॉनल मुख्याले हैं जितने भी मंडल मुख्याले हैं और जितने भी कारखाना मुख्याले हैं वहाँ पर उल्ली आएस्सी एस्टी डेलवें अप्लाई असूसेशन द्वारा इस तरीके का ब्रोध प्रजशन किया जा रहा है और पूरे देश में इसी तरीके का रोष और ब्रोध हनसुची जाती जन जाती करमचारियों में देखने को मिल रहा है ऐसी कौन सी परिष्टिती बरत्मान में हम लोगों के सामने आई जबकि इस देश में एक ऐसी सरकार जो समरता समानता की बात करती हो और इस देश के प्रधान मंत्री सम्मिधान की दुआई देदे करके बावा साथ डॉक्टर भीवरा उम्मेट करके इस मरत बनवाते हो लेकिन उसी समाज के जो अनसुजी जाती जन जाती के करमचारी है उनके साथ ऐसा कौन सा भेदवाव हो रहा है उनके साथ ऐसा कौन सा अन्याय हो रहा है कौन सा अत्याचार हो रहा है आपकी नज़रों के नीचे कि उनको मजबूर होना पड़ा कि पूरे देश में इस तरीके के अंदोनन खड़े किये जाएं मैं चर्चा सुरू करूँगा अभी फिलाल में क्योंकि बहुत सारे करमचारी मेरे मुझे ये सवाल करते हैं कि कि यह मामला पिस्मिद्ध्याले का है रेल्बे दौरा जो समस्याइए उनको हमें उठाना चाहिए मिस्मिद्ध्याले में भी हमारे हई भाई लोक काम करते हैं और अभी जो फिलाल में माननी ये सर्वोच नियादर द्वारा जो नेने दिया गया जिसमें इलावाद हाई कोड के जज्मेंट को बरकरार रखते हुए ये कहा गया कि विश्विद्याल में 13 पॉइंट रोस्टर लागू होगा तर्टीन पॉइंट रोस्टर जब 1997 में आरके सब्रबाल का केश चलाता और 200 पोस्टर पोस्टर लागू किया गया था उस समय पूरे विश्विद्यालों को एक यूनिट मान करके प्रोफेसर और असिस्टेंट प्रोफेसर्स की भरती हुआ करती थी लेकिन कुछ मनुबादी प्रोफेसर्स ने मनुबादी विचार धारां को मानने वाले वो लोग उन्होंने अपना दिमाद दोड़ाया और कहा कि अगर विश्विद्याले के बेस पर बरती की जाएगी तो इतिहास का प्रोफेसर होगा वो अर्थसास नहीं पढ़ा पाएगा और अर्थसास का प्रोफेसर होगा वो समाशास्र नहीं पढ़ा पाएगा इसलिए विवाद को यूनिट मान करके 13 पॉइंट रोस्टल लागू होगा और उसमें रेकूर्टमेंट होगा मैं इस मर्च के मात्यम से पूछना चाहता हूँ कि इस देश में चाय बेचने वाला प्रधान मंत्री हो सकता है तो समास साथ का प्रोफिसर रस्तास क्यों नहीं पढ़ा सकता इस देश में एक इंजिनियर गाड़ी चला सकता है DRM बढ़के DRM आफिस में बैठ सकता है तो अनसुची जाती जन जाती का कोई करमचारी के असिस्टेंट प्रोफिसर भी नहीं बन सकता और वो ऐसी परपाटी डाल दी गई कि अगर 13 पॉइंट रोस्टर को लागू किया जाए या तो उसमें अनसुची जाती अनसुची जन जाती का प्रतनित तो बिलकुल खतन हो जाएगा क्योंकि यह तरीके से मेरे पूर्व बत्ता कि दभीर जी ने बताया कि अगर 13 पॉइंट पे 15 परसेंट के हिसाब से परसेंटेज निकाला जाए तो 197 बैठता है दो पॉइंट से की बैठती है और साड़े साथ परसेंट के हिसाब से अगर गणना की जाए तो 97 अनसुची जन जाती के लोग बनते हैं अगर वो चार वेकंसी पे लाके खड़ा कर दिया जाएगा तो 14 पॉइंट OVC को मिलेगा अनसुची जाती जन जाती को नहीं मिलेगा ये साज़े से हमारे प्रोफिसरों के खिलाव और जब ये देखा किस तरी से पूरे देश के आरच्छड को खतम किया जाए आरच्छे बड़वाली को ऐसा कर दिया जाए कि नाम बस सिर्फ आरच्छड रह जाए इन अनसुचे जाती जन जाती के लोहों को आरच्छड बंद कर दिया जाए साज़े से के तहट 10% PWS आरच्छड लागू किया गया गरीवी समयनों के लिए 10% आरच्छड लागू किया गया हमारा इससे कोई ब्रोध नहीं है माने लिया पृधानमत्री जी आप 10 नहीं 20% आरच्छड लागू करो हमारा इससे कोई ब्रोध नहीं है लेकिन हमारा पंद्रे और 7.5% का आरच्छड बरकरार रहना के लिए इसमें अगर छेड़ चाड़ होगी तो हमारा ग्रोग है और जो पहले रोस्ट चलना था डियो पीटी का उसी में 10% के आरेचल को सामान जच से कर दिया गया रेल्वे ने जब 1997 में आरके सब्रवाल का केस हुआ था और जब वेकेंसी बेस रोस्टर को खतम करके पोस्ट मेस्टर लागू किया गया उससे में रेल्वे ने अपना दमाग दोड़ाया और यह चन्नाई सर्वोच चन्नाई नियाले का निड़ा था मारीण यह सर्वोच नियाले का भी लेड़ा हुआ कि जहां पर तेरे वेकेंसी हो जाएंगी वहाँ पर अनुसुदिक जाती का 14 और 12 पोइंट बनेगा अनुसुदिक जन्जाती का आठमा पोइंट बनेगा तो रेल्वे ने उसको 14 पोइंट कर दिया ये कोई गुना नहीं किया सरबाच लियाने ने कहा था कि एक आदमी के टुकड़े नहीं किया जा सकते एक आदमी तो दो बादों में नहीं बाटा जा जोता अजर बारह तेरे में साड़े साथ परसेंट करना जाए तो 97% बेटा है हमारा यानि भी रांडिन वाप कर दिया जाते हैं एक में कैंसी बनती है और आग जो डियो पीटी के दोरे रोस्टर लागू किया दिया है और जो रेलिवे में नालाई का गारी जो ने अपना दमाई में दोड़ाया जो सिर्फ गारी चलाने की बात करते हैं अगर कोई सबसे ज़्यादारी से रेलिवे में काम करता है तो वो अनुशुती जाती जन जाती का ड्राइवर और गार्ड करता है क्योंकि आप पिछले कोई भी अद्वार उठा के देखिए कोई भी चैनल का नीज खोड़ के देख लीगिए जितने भी रेलिवे में एसिडेंट हुए होंगे वो किसी अनुशुती जाती जन जाती के ड्राइवर और गार से नहीं हुए होंगे इस जैस के अगर दस्तवाइस किसी ले पहर बेजे होंगे तो वो किसी अनुशुती जाती जन जाती नहीं बेजे होंगे किसी और नहीं बेखे हैं अब डियो पीटिने ने उसके जारी किया अरो भाई उस समय जब रेड़ वे में जोदकारी थे उनका क्या ज्यादा दिमांग था तो आज आपके पास कुछ भी नहीं है आपने एजेटेट जारी कर दिया और हमारी अनुसुचित जाती की एक पेकें किसी को खा गए और यहां तो ऐसा भी हो रहा है डियार ओफिस के करमचारी डियारन साथ सुने हैं आप किया जब प्रमोशन होगा लोको पाइलेट का और लोको पाइलेट की सक्सेश्पल ट्रेनिंग कंप्लेट करने के बाद में जब उनका पोस्टिंग हो गया तो सबढ़ के लोक चले गए अधालत में और अधालत में सिल्पिसी भासा में कह दिया कि जब आप में प्रमोशन किया था तो एम नाहिराज को फॉलो नहीं किया इसलिए ये प्रमोशन रद किये जाते हैं मैं यह पूझदा जाता हूं मैंज के मातल से कि जो सरकार की लिए पालसी है ज को बचाने के जुम्मेदारी आपकी है पंजड़ाज सारे साथ परसें के इसाथ से अम लोगों को आरक्षड दिया था लोगों पाइलेट का और अधार को यादेश जादी जिए गया तो आपको हाई गोट में जाना चाहिए था हाई गोट में होता तो आपको सर्वच में जाना चाहिए था आपको केट की भासा का यूज करके हमारे लोगों पाइलेटों को रभब नहीं किया जाना चाहिए था मैं इस मंच के माध्यक्त देवाइं करता हूँ माने लिए दिये रहां जाब आपके पास एक महीड़ी के समय अल इंडिया स्टी डियन में ब्लाइए सुचन दे रही है अगर एक महीड़ी के अंदर मेरे लोकों पाइलेट को बापस नहीं किया तो इसी समय धन्ना चलेगा और कंडी नहीं चलेगा जिसको आप रोख नहीं पाएंगे यह नया अतचार सरकार नया की बात करती है हम भी नया प्री लोग है और आग के मामले में हमने पहले एक लादे जिटी डियरमसाद को हमारे लोगों पहले सीने डेपियों को बका जिया था कि साथ तारीप को हम रोड़ परजल समकरेंगे केंजी कारकाने के दिस्तान परादे उचान साल कोई गुनाय नहीं कर रहा है अगर हमारे लोगव गो पाइलेट को रिबट किया रहिमारे उब बाबस लाने की मांग अगर आप उसको कहेंगे कि आप धरना नहीं कर सकते तो यह सबसे बड़ा नए डियानमों पिसे हो रहा है पूछना चाहता हूं कि अगर आप सिर्फ मांच ट्रेविनन से इसलिये ड़ते हो कि आंपर पी एंएम का अधिकार है तो हो सकता है कि हमारे पास पी एंएम का अधिकार नवो हो कि हो सकता है कि हुए पिये में मिले भी नहीं भविसमें मुख्रिक अगड़ाई जारी है हमारी लेकिन हमारे पास कॉंस्टिटिटूशनल प्रोड़क्शन है दोस्तों हमारे पास हमारे पास अनुस्टिट जाती जन्जाती का आयोग है हम वहां मुझी समस्टा पर ले जाएंगे और वहां पर करम्चारियों को पुला करके अपने समस्टा पर निटाड़ा करें